दोस्तों, इस समय भारतीय वैज्ञानिक हमारी सेना के लिए ऐसे ऐसे हथियारों को बना रहे हैं जिनको अभी तक कोई और देश नहीं बना पाया है। भारत इस समय इसलिए स्वदेशी हथियारों पर फोकस कर रहा है क्योंकि हमारे दोनों ही निकम्मे पड़ोसी देश यानी कि चाइना और भिखारिस्तान हमेशा ही भारत के ऊपर हमला करने का मौका देखते रहते हैं। ऐसे में अगर हम विदेशी हथियारों के ऊपर निर्भर रहते हैं तो ये हमको बचाकर चले जाएँगे और हम केवल हथियारों के इंतज़ार में ही बैठे रह जाएँगे। भविष्य में हमारे साथ ऐसा कुछ ना हो, इसीलिए ही भारत स्वदेशी हथियारों पर ज़्यादा फोकस कर रहा है। इसी बीच आज Drdo की तरफ़ से एक बड़ा धमाका कर दिया गया है, क्योंकि Drdo ने एक ऐसे हथियार को बनाकर तैयार कर लिया है जो S400 defence system से भी तीन गुना शक्तिशाली होगा। और इस हथियार के आ जाने के बाद हमारी रशिया के S400 defence system के ऊपर से निर्भरता पूर्ण रूप से खत्म हो जाएगी। दरअसल पिछले लंबे समय से Drdo एक लॉन्ग रेंज के रेडार को बनाने की कोशिश में लगा हुआ है। इस रेडार के बारे में हमने आपको अब से दो हफ़्ता पहले ही बता दिया था, लेकिन उस समय Drdo की तरफ़ से इस रेडार को लेकर खुलकर कुछ भी जानकारी नहीं दी गई थी। लेकिन आज Drdo ने खुद ही इस रेडार को लेकर कंफर्मेशन दे दी है और Drdo की तरफ़ से बताया गया है कि हम लॉन्ग रेंज के रेडार को बना रहे हैं। हमारी इस रेडार की रेंज 2000 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। इस समय Drdo ने इस रेडार के सभी कंपोनेंट को बनाकर तैयार कर लिया है, लेकिन अभी भी इस रेडार का एक क्रिटिकल कंपोनेंट बचा हुआ है और इस क्रिटिकल कंपोनेंट का नाम एक्टिव एरे एंटीना यूनिट है। इस एक्टिव एरे एंटीना यूनिट पर इस समय Drdo की तरफ़ से काफ़ी तेज़ी से काम किया जा रहा है और जैसे ही हमारा एक्टिव एरे एंटीना यूनिट बनकर तैयार हो जाएगा, उसके बाद हमारी लॉन्ग रेंज की रेडार के लिए सभी कंपोनेंट पूरे हो जाएँगे, जिसके बाद इन सभी कंपोनेंट को असेंबल करना शुरू किया जाएगा। उसके बाद हमारा लॉन्ग रेंज का रेडार बनकर तैयार हो जाएगा। इस रेडार को हम अपनी इंटरसेप्टर मिसाइल के साथ भी जोड़ सकेंगे, जिसके बाद हमारा एक लॉन्ग रेंज का डिफेंस सिस्टम बनकर पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा। और आप सभी भी ये बात जानते ही हो कि इस समय Drdo को नई नई मिसाइल को बनाने में महारत हासिल हो चुकी है। किसी भी डिफेंस सिस्टम का सबसे मेन कंपोनेंट रेडार ही होता है और Drdo लॉन्ग रेंज के रेडार को अब बनाकर तैयार करने वाला है, जिसके बाद हम इस रेडार में अपनी इंटरसेप्टर मिसाइल को अटैच कर कर इस रेडार का इस्तेमाल डिफेंस सिस्टम के तौर पर कर सकेंगे। Drdo का कहना है कि ये हमारी नेक्स्ट जनरेशन की रेडार होने वाली है, जिसको जैम कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। इस रेडार के आ जाने के बाद अगर चाइना हमारे ऊपर मिसाइल दागने की कोशिश भी करेगा तो हम चाइना की मिसाइल को चाइना के अंदर ही खत्म कर देंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अपनी लॉन्ग रेंज की रेडार के साथ इंटरसेप्टर मिसाइल को अटैच कर कर डिफेंस सिस्टम को बनाना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.